नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महत्वपून जानकारी को ले करके जिहां भारत में एक कहावत बहुत ही प्रचलित है एक अनार सो बिमार अर्थात अनार एक ऐसी महा और शदी है जो अनेको बिमा बहुत अच्छा श्रोत है इसमें लोहा, मैगनीशियम, फासफोरस, पोटैशियम, फोलेट, मैगनीज, सेलेनियम, जिंक जैसे और भी अन्य पोशक्तत्व नहीं थैं यह फल उमेगा सिक्स फैटी एसिड का भी एक अच्छा श्रोत है अनार का फल ही नहीं अपीतू इसका हर एक अंश शरीर के स्वास्थ के लिए लाफदायक है अनार के पेंड की जड़ें, पत्तियां, छिलका, बीज, इत्यादी सभी और शद्य प्रयोजनों के लिए उप्योग की जाती है यह पाचन शक्ति को बहतर करता है, विर्य गठन को बढ़ाता है, स्मृति को सक्रिय करता हवा, पित, कफ की वज़ह से शरीर में हुए असंतुलन को ठीक कर देता है, हिमोगलोबीन के गठन को बहतर बनाता है और एक बहुत अच्छा रक्त शोधक है, तो आईए हम इस चमतकारी फल के चमतकारी गुणों के बारे में आज जानते हैं, अनार लाता है तवचा पर च अक्सिडेंट का एक प्रचूर श्रोध है, जो बढ़ती उम्र की तवचा को पोशित कर जुर्यों को तवचा की सुंदर्ता को कम करने से रोकता है, इसमें और भी अन्य पोशक तत्व होते हैं, जो उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करने में सहायक हैं, प्रती दिन ए एक अनार अपने आहार में शामिल करना चाहिए आपको, एतनो फार्मा कोलोजी के जर्नल में प्रकाशित एक अध्यान के अनुसार, अनार कोलेजन संशलेशन को बढ़ावा और मिटलो प्राटेनेंस वन के उत्पादन को रोक कर तवचा को जवान बनाए रखता है, इसके स प्रमग्र मोखिक स्वास्थे में सुधार लाकर उसे तरुताजा कर देते हैं, अनार में मौजूद तत्व दंत पटिका यानि कि पलाक के खिलाप संरक्षन प्रदान करने में सक्षम होते हैं, पटिका गठन को कम करके यह दंत शय, पायरिया, मसूडे की सूजन और कृत्र एक 2011 के अध्यान की रिपोर्ट में पाया गया कि अनार के रस से कुला करना पटिका गठन को 32% तक कम कर सकता है, अनार के फायदे हिरिदय के स्वास्थ में सुधार लाने में भी होते हैं, जिहां अनार आपके हिरिदय के स्वास्थ के लिए अत्यंत सिहत मंध होता है, यह र अनुसार अनार का रस धमनियों के सक्त होने के उपचार एवं उससे बचाव में मदद करता है इसके अलावा ब्रिटिश के पोशन जर्नल में प्रकाशित एक 2010 के अध्यान में पाया गया है कि 800 मिली ग्राम अनार के बीज का तेल ट्राइंगिली स्राइड को कम करता है और उच गहनत वाले लिप्रो प्रोटीन यानि की HDL अनुपात में सुधार लाता है इसके बाद अनार के और शध्य गून स्वस्थ रक्त चाप बनाए रखने में सहायक होते हैं जिहां अनार उच्छ रक्त चाप के रोग्यों के लिए भी बहुत लाबदायक होता है यह एक विटामिन C एवं नाइट्रिक एसीड का एक अच्छा शुरोत है इसके पोशिक गून रक्त प्रवाह को नियमित करने एवं रक्त धमनियों को पोशित करने के लिए जाने जाते हैं यह दिल के दोरे के होने की संभावना को भी बहुत हथ तक कम कर देता है Complimentary Therapies in Clinical Practices में प्रकाशित 2011 के अध्यान का कहना है कि अनार का रस शिष्टोलिक रक्त चाप कम करता है रोजाना एक गलास अनार का जूस पियें और रक्त चाप को नियंतरित करें अनार का सेवन करते समय रक्त चाप के अस्तर को देखते रहें विशे शुरूप से तब जब आप अनार का सेवन बलर प्रेशर की दवाईयों के साथ कर रहे हूं तब अनार के स्वास्थे लाभों में से एक महतोपून लाभ है कि ये जोडों के दर्द के लिए फायदे मंद होता है जी हाँ अनार जोडों एवं उससे संबंधित समस्याओं का भी एक सफल उपचार है अस्थी संधि शोथ और समग्र जोडों के दर्द से रहत पाने के लिए अनार के बीजों का सेवन दैनिक नियमित रूप से करें यह इंटियोक्सिदेंट एवं सूजन को कम करने वाले गुहों से युक्त है और जोडों में अकड एवं सूजन को कम करने में सक्षम है 2005 में पोशन जर्नल में प्रकाशित एक ध्यन के अनुसार अनार में ऐसे तत्व समाविष्ट हैं जो जोडों को शति पहुँचने से रोकते हैं जोडों के दर्द से रहत पाने के लिए आप रोजाना एक गलास अनार का जूस पीएं लेकिन यदि आप कोई दवाई ले रहे हैं तो एक बार डॉक्टर से परामर्श जरूर कर लें आप अनार के जूस एवं किसी भी तेल को बराबर मातरा में मिला कर उससे मालिष करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं अस्मरन्ण शक्ति को बढ़ाता है अनार जी हाँ अनार का सेवन करने से असमरन शक्ति को तो बढ़ावा मिलता ही है परन्तु साथी में यह अलजाइमर यानि कि भूलने की बिमारी जैसे दिमाग से समबंधित विकारों को भी हराने की शमता रखता है 2013 में हुए एक शोध में पाया गया कि अनार दिमाग की क्रियाओं में सुधार लाता है और उम्र समबंधित दिमाग की समस्याओं को भी ठीक करता है अनार के जूस के फायदे एनिमिया के लक्षनों से लड़ने के लिए भी बेहदलावकारी होते हैं अनार एनिमिया से पीडित रोग्यों के लिए एक संजीवनी बूटी के समान है यह शरीर में लोह की कमी को पूरा कर रेड बलड सेल्स की संख्या को भी बढ़ाता है यह रक्त में हिमोगलोबीन की मातरा में बढ़ोतरी कर उसके प्रवाह में भी सुधार लाता है इसके अल प्षम, डाइटरी सप्लिमेंट है और एनिमिया के लक्षनों से लड़ने में शरीर को पूरा सहयोग देता है एनिमिया को मात देने के लिए रोजाना अपने सुबह के नाश्टे के साथ एक कप अनार का जूस पिए इसका दूसरा विकल्प यह है कि आप अनार के बीजों क पीश कर चूरून बना लें और रोजाना सुबह आधा चम्मचून गर्म पानी में मिला कर पीलें आपको लाब होगा इसके साथ साथ अनार के लाब कैंसर का उपचार करने में भी बेहद लाबकारी हैं अनार की स्वास्ते के लिए गुनवत्ता छोटी छोटी बीमारियों तक ही सिमित नहीं है अपितू यह कैंसर जैसी बड़ी बिमारी से लड़ने का भी सामर्थे रखता है यह कैंसर की कोशिकाओं का नाश कर ट्यूमर के विकार पर पून विराम लगाता है अनार के फल का सेवन प्रोश्टेट फेफड़े एस्तन एम स्कीन कैंसर में अत्यंत प्रभाव की पूश्टी करी है अनार के रस्त का फाइदा है मधुमेह को नियंतरित करने के लिए जी हाँ जो लोग मधुमेह या फिर किसी भी उपापचई समबंधित बिमारियों से ग्रस्त हैं उनके लिए अनार बोहत ही फायदे मंदफल है यह इंसुलीन के प्रती शरीर की समवेदन शीलता को कम करता है और मधुमेह से होने वाली समस्याओं से भी बचाओ करता है पोशन अनुसंधान में प्रकाशित एक 2013 के अध्यान में पाया गया कि अनार के रस में अध्वीतिय एंटियोक्सिडेंट पालिफेनाल्स यानि कि टैनिन और एंथोस्यानिन्स होते हैं जो टाइप टू मधुमेह को नियंतरित करने में मदद करते हैं प्रजनन शम्ता को बढ़ावा देता है अनार जी हाँ अनार उन महिलाओं के लिए अत्यंत फायदे मंद होता है जो गर्भवती होने का प्रयास करती हैं यह गर्भाशे में रक्त प्रवाह को बढ़ा कर उसे सशक्त कर देता है और गर्भपात के खत्रे को खत्म कर देता है फार्मा कोगनासी पत्रिका में प्रकाशित एक अध्यायन की रिपोर्ट के अनुसार अनार प्रजनन अंगो के स्वास्टे को बढ़ावा देता है और गर्व धारन करने में सहायता करता है परन्तु यह अध्यायन इस बात को भी उजागर करता है कि अनार के अधिक्तम सेवन से बचना चाहिए क्योंकि इसके स्वास्टे पर नाकारात्मक प्रभाव भी पढ़ सकते हैं जो कि हम आगए आपको बताएंगे कि क्या क्या लोस होते हैं अत्यधिक मात्रा में अगर आप जूस का या फिर अनार का सेवन करते हैं तो अनार में विटामिन सी और के साथ साथ फोलिक एसिड भी होता है जो गर्व में पल रहे बच्चे के विकास को बढ़ावा देता है यह शरीर को चिंता एवं तनाव से भी मुक्ति कराने में सहायक है जो गर्वधारन करने में और और समग्र स्वास्ते में सुधार लाने में मदद करता है गर्वधारन की संभावना को बढ़ाने के लिए अनार के बीज और च्छाल यानि की तना का चून बना लें और उन्हें बराबर मातरा में मिला लें इस मिश्रण को एक हवा बंद डिब्बे में रख दें और कुछ अब हम आपको बता रहे हैं कि अत्यादिक मातरा में अनार लेने से क्या नुक्सान होता है या किन बिमारियों में अनार का सेवन नहीं करना चाहिए अनार में मौझूद एंजाइम, लिवर में मौझूद कुछ एंजाइमों के कामकाज में बाधा कर सकते हैं यदि आप लिवर विकारों के लिए किसी भी विशिष्ट दवा पर हैं तो इस फल या इसके रस लेने से पहले अपने चिकित सक्से परामर्श अवस्य कर लें इस फल की अत्यधिक खपत कई विकारों का कारण बन सकती है उन में से कुछ मितली उल्टी पेट दर्द और दस्त ये सारे हो सकते हैं आपको लेकिन यह लक्षन आम तोर पर कुछी घंटों के बाद कम हो जाते हैं अनार की अत्यधिक खपत जट्रांत्र पत्थ में जलन भी पैदा कर सकती है इस फल की खपत के कई लक्षन हो सकते हैं जो एलर्जी का कारण बन सकते हैं उन में से कुछ एक लक्षन हम आपको बता देते हैं कुछ भी निकलने में आपको दर्द होने लगेगा चकते हो जाए सांस लेने में कठिनाई होने लगेगी मुह में सूजन और दर्द होने लगेगा इसलिए आवश्यक है कि इसे आप सिमीत मातरा में खाएं और कुछ आवश्यक बातों का ध्यान रखें जो कि हम आपको बता रहे हैं आप एक सब्ता तक अनार को कमरे के समान्यतापमान पर अनार के बीज खाने के बाद यदि आपको खाद्य एलर्जी के लक्षन दिखें उसका सेवन करना तुरंत रोक दें और अपने चिकित सक से परामर्ष लें अनार के रसका सेवन रक्त संबंधित दवाईयों के साथ डॉक्टर की सलाह लेने के पास्चात्य करना चाहिए किस सब्सक्राइब प्रकार का अनार पुरक चुनने से पहले हमेशा पहले डॉक्टर से परामर्ष आवस्य कर लें तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए अनार के फायदों से जुड़ी हुई जानकारियों के लेकर के उपस्तित हुए थे लेकिन इसके सा साथ हम आपको इसके अधिक मातरा में सिवन से होने वाले नुकसानों को भी बताया क्योंकि आप ये जानते रहेंगे तो ही फायदा इसका उठा सकते हैं आप तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और ब हन्यवाद नमस्कार दोस्तों